हेलो फ्रेंड्स, क्या आपको भी डेढ़ जीबी प्रतिदिन मिलता है और आपका डेढ़ जीबी कब खत्म हो जाता है पता भी नहीं चलता है? तो ये Video आपके लिए है। इस Video में मैं आपको तीन सेटिंग बताऊंगा। अगर आपने ये तीनों सेटिंग अपने स्मार्टफोन में कर लिया तो डेढ़ जीबी आपका पूरा दिन आराम से चल जाएगा। चलिए गाइस करते हैं Video को स्टार्ट।
सो गाइस, सबसे पहले यहाँ पे मैं स्टार्ट करूँगा व्हाट्सएप से। तो आपको अपना व्हाट्सएप ओपन करना है। व्हाट्सएप ओपन करने के बाद थ्री डॉट पे क्लिक करना है, सेटिंग में जाना है। सेटिंग में आने के बाद स्टोरेज एंड डेटा पे क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पे मीडिया ऑटो डाउनलोड का एक ऑप्शन मिलेगा। यहाँ पे तीन ऑप्शन आपको दिखाई देंगे। सो गाइस, यहाँ पे बारी बारी से सेलेक्ट करना है। सेलेक्ट करने के बाद आपके व्हाट्सएप अकाउंट में यहाँ पे ट्रिक लगा होगा कुछ इस तरह से, ठीक है। इसको अनट्रिक कर देना है। अनट्रिक करने के बाद ओके पे क्लिक करना है। नीचे आना है, इसको सेलेक्ट करना है और यहाँ पे भी ट्रिक लगा होगा, इसको भी अनट्रिक करना है, ओके पे क्लिक कर देना है। वेन रोमिंग पे आपको क्लिक करना है, इस पे भी ट्रिक होगा, ठीक है। इसको भी अनट्रिक करना है और ओके पे क्लिक कर देना है, ठीक है। अब यहाँ पे कोई सेटिंग नहीं बचा, तो ये तो हो गया पहला सेटिंग। टेलीग्राम एप्लीकेशन ओपन करने के बाद थ्री लाइन पे क्लिक करना है, सेटिंग में जाना है। सेटिंग में आने के बाद यहाँ पे आपको एक ऑप्शन मिलेगा डाटा एंड स्टोरेज का, इस पे आपको क्लिक करना है और यहाँ पे ऑटोमेटिक मीडिया डाउनलोड का एक ऑप्शन मिलेगा, इसको आपको ऑफ कर देना है। इतना सेटिंग करने के बाद आपको फिर से बैक आ जाना है, आपको प्ले स्टोर ओपन करना है। प्ले स्टोर ओपन करने के बाद प्रोफाइल पे क्लिक करना है, उसके बाद सेटिंग में जाना है। सेटिंग में आने के बाद नेटवर्क प्रीफरेंस का एक ऑप्शन मिलेगा, इस पर टैप करना है। टैप करने के बाद यहाँ पे आपको ऐप डाउनलोड प्रीफरेंस, इस पर आपको टैप करना है और यहाँ पे आपको ओवर ओनली वाईफाई होगा या आस्क मी एवरी टाइम होगा, ठीक है। तो आपको ओवर एनी नेटवर्क कर देना है, ओके पे क्लिक कर लेना है। इसके नीचे ऑटो अपडेट ऐप्स, ये सबसे इम्पोर्टेंट है, इस पर आपको टैप करना है और यहाँ पे ओवर एनी नेटवर्क होगा या ओवर वाईफाई ओनली होगा तो आपको डोंट ऑटो अपडेट्स ऐप्स पे क्लिक करके ओके पे क्लिक कर लेना है। इसके नीचे ऑटो प्ले Video का ऑप्शन दिया है, इस पे आपको क्लिक करना है और इसको भी आपको डोंट ऑटो प्ले Video पे क्लिक करना है और ओके पे क्लिक कर देना है। सो गाइस, यहाँ से भी सेटिंग हो गया। अब
को यूट्यूब एप्लीकेशन ओपन करना है। ओपन करने के बाद प्रोफाइल वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है, सेटिंग में जाना है। सेटिंग में आने के बाद यहाँ पे आपको Video क्वालिटी प्रीफरेंस का एक ऑप्शन मिलेगा, इस पे आपको टाइप करना है। यहाँ पे ऊपर ऑटो होगा और नीचे भी ऑटो होगा, तो आपको बैक कर लेना है। एक बार डाटा सेविंग पे क्लिक करना है, ठीक है। डाटा सेविंग मोड को इनेबल कर देना है। इनेबल करने के बाद बैक आएंगे। बैक आने के बाद Video क्वालिटी प्रेफरेंस पे फिर से क्लिक करके देखेंगे कि ये सही हुआ है या नहीं। तो यहाँ पे डाटा सेवर पे हो जाना चाहिए, ठीक। अब जैसे मान लीजिए यहाँ पे आप Video देख रहे हैं तो आपको यहाँ पे सेटिंग पे क्लिक करना है। सेटिंग पे क्लिक करने के बाद क्वालिटी का एक ऑप्शन मिलेगा, इस पे आपको टैप करना है टैप करने के बाद यहाँ पे आप देख लीजिए, अगर ऑटो पे है या हायर पिक्चर क्वालिटी पे है तो आप इसको डाटा सेवर पे क्लिक करके वीडियो को देखिए। अगर आप डाटा सेवर मोड में भी नहीं देखना चाहते हैं तो यहाँ पे एडवांस का एक ऑप्शन मिलेगा, इस पर आप टैप करिए। टैप करने के बाद यहाँ पे आप अपने हिसाब से पिक्चर सेलेक्ट कर लीजिए। तो यहाँ पे दोस्तों 360 से अगर ऊपर जाएंगे तो जल्दी आपका डेटा खत्म हो जाएगा। 360 से नीचे अगर पिक्सल सेलेक्ट करते हैं तो आपका डेटा ज़्यादा समय तक चलेगा। सो गाइस यहाँ पे सबसे अच्छा होता है 360 पिक्सल पे वीडियो देखना।
सेटिंग में सेटिंग में आने के बाद यहाँ पे आपको सर्च करना है डेवलपर ऑप्शन। उसके बाद आपको स्क्रॉल करके नीचे आना है। नीचे आएंगे तो यहाँ पे एक ऑप्शन मिलेगा लॉग और बफर साइज, इस पे आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद अगर एक एम बी है या चार एम बी है या आठ एम बी है, ठीक है, तो इसको क्या करना है, दो सौ छप्पन के बी पे कर देना है या चौंसठ के बी पे भी कर सकते हैं।
तो गाइस उम्मीद है कि आपका ये प्रॉब्लम सॉल्व हो गया होगा। अगर फिर भी कोई प्रॉब्लम आती है तो Comment बॉक्स में Comment कर सकते हैं, मैं उसका रिप्लाई ज़रूर दूंगा। अगर आपको Video पसंद आई हो तो इस Video को लाइक करें, शेयर करें अपने दोस्तों के साथ ताकि उनको भी पता चल जाए, और इस चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन पर क्लिक कर लें ताकि ऐसी नई नई Video आगे भी देखने को मिलती रहे।